नमश्कार मैं हुनेहा शर्मा स्वागत है आपका कुंडली टीवी पर बात कर रहे हैं मंतली राशी फलकी जिसमें हम बात करेंगे नवंबर महीने के राशी फलकी और जानेंगे बारा राशियों का हाल इन सब की जानकारी देने के लिए हमार साथ जुड़े हुए हैं कुंड चलिए बात करते हैं धनू राशी की लेकिन धनू राशी की बात करने से पहले हम जानेंगे गोचर की नवंबर महीने में धनू राशी के लिए गोचर कैसा रहेगा देखिए निहां यहीं पर 13 नमबर को जो हैं वह अस्थ हो जाएंगे अगला गोचर जो होगा वो सूरे का होगा सूरे 16 नमबर को राशी प्रड़तर्ग करेंगे और कुंडली में बार में भाम में चले जाएंगे रहो के तू एकस्स में यह महीने का दूसरा होगा कैस्द तीसराज जो होगा वगज गूरू का गुरु आ वो बहूंबर को 21 नौमबर को ही अस्त वस्ता से उदे वस्ता में आ जाएंगे यह तरीके से अच्छी हो जाएगी क्योंकि मंगल यहां पर पंचम के मालिक है पंचम के मालिक का अस्त होना अच्छा नहीं था उदे हो जाएंगे तो अच्छी चीज हो जाएगी उसी दिन बुद्ध जो है 21 नौमबर का गोचण रहेगा और मोटे तोर पर सूरे का बारवें जाना अच्छा नहीं है गुरू का तीसे जाना अच्छा नहीं है और इसके फल जो है वह इसी तरीके से मिलेंगे धनूराशी के जातकों को पूरा महीना नौमबर के महीने की यदी हम बात करते हैं तो जी अब बात करते हैं नौन फेवरेबल डेट्स की नरेशी कुछ तारीके ऐसी होती हैं जिन पर हमें बहुत ध्यान देना होता है तो धनूराशी के जातकों के लिए कौन सी वो डेट्स हैं जिन से उन्हें ध्यान में रखना चाहिए नहा नमवंबर का महीना खास तोर पर यद हैं उनके कारग्रह यही हैं सारी अरग्रह अपना काम करती है लेकिन चंधर मा अजब वहां पर आते हैं तो एग्जी क्योशन चंधर मा के ई होती है यह चंधरमा 13 और 16 … कमबर को यहां पर चोथे भाव में रहेंगे चोथे भाव में चंद्रमा का गोचर अच्छा नहीं माना जाता यह सुकस्तान होता है यहां से सारी एसेट्स आती है यह मां का भाव है तो 13 और 16 की दिन यदी आपका कोई अगली डेट्स जो है वह 25 और 26 की जब चंद्रमा यहां पर रहेंगे अश्टम भाव में हाला कि यह करक राशी चंद्रमा की अपनी राशी है लेकिन यह सीधा शनी के परभाव में आ जाएंगे केतू के परभाव में आ जाएंगे वैसे भी चंद्रमा का अश्टम गोचर चंद्रमा आपकी गुल्ली में अच्छी स्थिति में नहीं रहेंगे रहेंगे रहू के तू एक्सिस में रहेंगे सूरे के साथ रहेंगे यह भाव खर्चे का भाव होता है छे और साथ तारीकों अचानक से ऐसे खर्चे आ सकते हैं जिनकी आपको उमीद नहीं थी तो यह जो है वो ध्यान में रखिएगा फंद्रा और सोला पच्छिस और चब्विस छे और साथ यह छे डेट्स जो है नोंबर की धनुराशी के जात्कों के लिए अच्छी नहीं है जी तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं हेल्थ की धनुराशी की जो जातक हैं उ स्टेश्ट का लगन में आना अच्छा नहीं है यह बिमारी को दावत देने वाला है तो सबसे पहली बात यह है कि ग्रहों की इस्थिभी आपके लिए अच्छी नहीं है भिमारी के लहाज से और आपकी फिजिकल हेल्थ के लहाज से उसका कारण यह है यहां पर सूरे फ़्वें भाव में बैठें हैं कि जब अच्छा है इन्युंट तो मरु ऐस तो भी जचोji आगा। स्था भाव की उन्युक्ञा। आदे कुपने। दू सार्व मेरी बाव नरे सुटम नहीं पहुतनी है। हैं और स्टमक तब डिस्टर्ब होता है जब आपकी इटिंग हैबिट्स खराब ворती हैं देखिए यहां पर शनी दूसरे बह ने की लिए नियंक्रणा जाएगा चीजिए बाहर की खाऊँगे तो गड़बर हो जाएगी क्योंकि जब vetival सिजन आता है तो हम देखते हैं तो आपको क्वाल्टी प्रटक्ट करिए आप चीजें अच्छी खाईए घर पे बनी खाईए और थोड़ी सी सवाद के चलते चलते ज्यादा मत खा लीजिए का ने तो बिमारी सामने खडी नजर आ रही है कुल्णी में ये इसको फिर कोई रोक नहीं पाएगा आपको डॉक् और यहां पर रहु और के तु इस भाउ को भी डेख रहे हैं शनी इस भाव को भी देख रहे हैं तो यह लंड़ी बुमारी का भाव होता है कहीं यह ना होकी बिमारी little रिंदी suis तो सवाद को लेना है लेकिन ने द्यंतरन में लेकर लेना है नहीं तो चीज़ें दिक्कत वाली हैं सामने नजर आ रहा है तो चलिए अब बात करते हैं फानास की धनु राशे के जातकों का फानास नवंबर महीने में कैसा रहेगा देखें नहाँ पैसे के लिहाज से चीज़े ठीक रहेंगी कोई दिक्कत वाली बात बहुत ज़्यादा नजर नहीं आ रही है यहाँ पर कारण यह है कि गुरू भले ही तीसरे हैं लेकिन गुरू गयर्वे को देखना शुरू कर देंगे यह आये का भाव है धन भाव के स्वामी धन भाव में रहेंगे वहां पर अकेले रहेंगे जिस भाव में शनी होते हैं उस भाव को मजबूती देते हैं तो धन भाव को मजबूती है आये भाव के ओपर गुरू की दृष्टी है तो पैसे के लिहाए से चीजें अच्छी हैं म पैसे रुके हुए वापष आ जायेंगे आपके पैसे रुके हुए वापश आजाएंगे, यदि आप आप मुस्ट करते हैं तो इनवेस्ट्मेंट के लिहां ऐसे चीजहिं पूरे तोर पर speculation है वो का मत करिएगा यह भाव खराब है पैसा डूब जाएगा आपका तो यह स्थिती थोड़ी सी अच्छी नहीं है हाला कि आयके लिहाज से चीज़ें अच्छी हैं तो चलिए अब बात करते हैं इनके रिष्टों की यानि कि धनुराशी के जातकों के चैंटी को देख रहे हैं जब दो अच्छे ग्रह훈 का पर ह OVERभाव शब्तम पर होता है तो चीजें काफी अच्छी हो जातीए हिसहां को मालिक चैंटे गोनुस इस bout kो शुब करत्री में ले रहे एक पाम करत्री होता है उत्व बांभा कुट अब का बाव, तो यदि आपके tommaking आ रहे थी तालमेज में कमी आ रहे थी कुटुमै कोई समस्य आ रही थी परवर को शल्ए कुड को ले कर तो वह चीजे अब ठीक को नी शुरू हो जाएंगी क्योंकि दूसरा भाव सप्टम के उपर शुपर भाव आ रहा है द्धनुराशी के जातकों के लिए पक्ते पड़के ऊपर गुरु का ही उपाय है क्योंकि गुरु यहां पर ना सिर्फ लगन का मालिक है बलकि सुख स्थान का भी मालिक है आपको जितने भी सुख आएंगे, चाहे वो आये का सुख है, चाहे वो एसेट का सुख है, गाड़ी का सुख है, संतान का सुख है, सारे सुख आपको गुरू से आएंगे, क्योंकि गुरू लगन का भी मालिक है, चोते भाव का भी मालिक है, तो गुरू के उपाय के तोर के उपर, आप किसी एक बच्चे की education को sponsor करें यदि आप financially support कर सकते हैं किसी को education के लिए चाहे आप stationery के रूप में आप उसकी मदद करें चाहे आप उसको fees के रूप में मदद करें जो बचा ford नहीं कर सकता लेकिन पढ़ना चाहता है उसको आप थोड़ी सी मदद करेंगे तो आपका ग तो नहीं करना है उससे गुरू खराब होगा आपको गुरू मिलते हैं आपके टीचर मिलते हैं तो उनकी रिस्पेक्ट करिए जितने वह आपसे खुश रहेंगे उतना आपका गुरू अच्छा रहेगा तो यह थी धनू राशी के बात नेक्स्ट एपिसोड में बात करेंगे मकर राशी की जुड़े ने हमारे साथ धन्यवाद नमस्कार